Hello friends, welcome to my channel Tripti's kitchen. जैसा कि आप सब जानते हैं, Navratri आने वाली है तो मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए Sabudana ka cheela और व्रत वाली aaloo ki sabji। फ्रेंड्स, इसे Navratri में ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
व्रत वाले Sabudana ka cheela बनाने के लिए हमें चाहिए पहले साबूदाना। इसे मैंने दो घंटे भिगोया है। अगर ये ज़्यादा भी भीग जाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं, इसे हमें ग्राइंड करना है। इसमें मैं थोड़ा पानी डालूँगी और इसे एक पेस्ट बना लेंगे। का ये फाइन पेस्ट रेडी हो गया है। अब आगे का प्रोसेस करते हैं।
यहाँ मैं दो उबले हुए आलूओं को कद्दूकस कर रही हूँ।
मैंने ये दो आलूओं को कद्दूकस करके लिया है। अब इसमें हम डालेंगे, हमने जो ये पेस्ट रेडी किया था ये डालना है। अगर हम हाफ कप साबूदाना लेते हैं तो उसके लिए एक आलू काफ़ी है। मैंने एक कप साबूदाना लिया है तो उसके लिए मैंने दो आलू लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के आलू। अब इसमें सूखे मसाले डालेंगे। ये व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। काली मिर्च, कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटा हरी मिर्च और ये हरा धनिया। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा दही भी ऐड कर सकते हैं।
इसका बैटर हमें थिक ही रखना है।
बस ये कंसिस्टेंसी ठीक है इसकी। हमारा मिक्स रेडी है। अब हम चीला बनाएंगे।
पैन गरम हो गया है। अब हम ऑयल डालेंगे। आप ऑयल, घी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम अपना बैटर डालेंगे। बैटर को फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप ही फैल जाएगा। अब हम ढककर इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट बाद चेक करेंगे। दो मिनट हो चुका है। अब हम इसे चेक करते हैं। देखिए, इसका कलर चेंज हो गया है, ऊपर से ट्रांसपेरेंट हो गया है। ये बिल्कुल पक चुका है। अब इसे हम पलटेंगे। आप कोशिश करिए कि इसे नॉन स्टिक पर ही बनाइए, क्योंकि ये लोहे के तवे में चिपक जाएगा। दो तीन मिनट और इसे अच्छे से सेकेंगे।
दो मिनट हो चुके हैं, हमारा चीला अब एकदम रेडी है। अब इसके लिए हम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं। मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, अब इसमें हम ऑयल लेंगे। ऑयल गरम हो चुका है, अब हम इसमें सरसों डालेंगे। जैसे ही सरसों तड़कने लगे, इसमें हरी मिर्च डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च डालिएगा और करी पत्ता डालेंगे, आठ दस पत्ते। और थोड़ा सा कसा हुआ अदरक। एक मिनट फ्राई होने देना है, फिर इसमें हम डालेंगे टमाटर। इसमें दो टमाटर लेंगे। दो टमाटर का मैंने पेस्ट बना लिया है। मिक्सी में इसे पीस लीजिए। इसे अच्छे से फ्राई करना है। अच्छे से कुक करेंगे जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता तब तक। अच्छे से कुक करेंगे जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। देखिए ये बिल्कुल कुक हो चुका है। अब इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले डालेंगे सेंधा नमक। व्रत में सेंधा नमक ही यूज़ होता है। काली मिर्च। और बस इसे चला लेंगे। ये व्रत के लिए बन रहा है, इसलिए इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाएँगे। अब इसमें आलू डालेंगे। ये उबले हुए आलू हैं, मैं इसे तोड़ कर डाल रही हूँ। इस तरह से हम सारे आलू डाल लेंगे। मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे। ये आलू इतने कम मसाले में भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। इसे ढककर पकाएँगे। आलू मसाले में अच्छे से मिल चुकी है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। गरम पानी डालना है। गरम पानी डालने से सब्ज़ी जल्दी बन जाती है। अब इसे हम अच्छे से बॉईल आने देंगे। ढककर इसे पकाएँगे। अब चेक करते हैं। देखिए सब्ज़ी में कितना अच्छा उबाल आ रहा है और सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट है। यह हरा धनिया डाल दिया है। बस अब गैस ऑफ़ करेंगे। व्रत वाली आलू की सब्ज़ी और चीला आप ज़रूर ट्राई करिए। मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें।